तो चलिए आज बात करते हैं motion in a vertical circle के बारे में। वर्टिकल सर्कल क्या होता है? देखिए, एक ऑब्जेक्ट अगर सर्कुलर मोशन कर रहा है तो मेनली आप ये मान के चलिए कि दो तरीकों से वो सर्कुलर मोशन कर सकता है। एक है वर्टिकल सर्कल और एक है हॉरिजॉन्टल सर्कल। अब हॉरिजॉन्टल सर्कल का क्या मतलब है, पहले हम ये देखते हैं, उसके बाद हम वर्टिकल सर्कल पे आएंगे और वर्टिकल सर्कल के अंदर जो मोशन ऑब्जेक्ट कर रहा है उसी को आज हम डिटेल के अंदर पढ़ने की कोशिश करेंगे। ये देखिएगा, सपोज कीजिए ये मैंने आपके सामने एक जो है प्लेट सी रख दी है, ये खिलौने वाली प्लेट है। तो आप ऐसा मानिए कि जिस प्लेन के अंदर आपको ये कॉपी रखी हुई दिखाई दे रही है, ये प्लेन है धरती के प्लेन के पैरेलल। और अगर हमारा ऑब्जेक्ट कुछ इस तरीके से सर्कुलर मोशन करता है, आपको समझ में आ रही होगी बात, तो वो जो सर्कल है, क्योंकि उस सर्कल का प्लेन धरती के प्लेन के पैरेलल है, इसीलिए हम इस सर्कल को क्या बोलेंगे, हॉरिजॉन्टल सर्कल बोलेंगे। यानी कि आपका जो ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन कर रहा है वो हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन कर रहा है। लेकिन अगर मैं ऐसा करूं कि मान लीजिए धरती के प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट को सर्कुलर मोशन करवा दूं, तो तब मैं कहूंगा कि ऑब्जेक्ट एक वर्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है। आप देखिएगा, अगर मैं इसको कुछ इस तरीके से उठा लूं ए ऐसे, तो अब आप समझ गए होंगे कि ये अगर धरती का प्लेन मैं बोल रहा हूं तो जो सर्कल का प्लेन है, आपको बात समझ में आ गई होगी, वो इस धरती के प्लेन के कहां है, परपेंडिकुलर। और अगर ऑब्जेक्ट, एक बार थोड़ा सा टेढ़ा मैं इसको कर देता हूं आपकी समझ के लिए, अगर ऑब्जेक्ट कुछ इस तरीके से अब सर्कुलर मोशन करे, आप ये देखिएगा, तो ऑब्जेक्ट के द्वारा जो सर्कुलर मोशन किया जा रहा है उसका प्लेन और धरती का प्लेन क्योंकि परपेंडिकुलर है, इसीलिए इस सर्कल को किसका नाम दिया जाएगा, वर्टिकल सर्कल का। यानी कि धरती के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो सर्कल है उसमें अगर कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन करता है तो उसको हम बोलते हैं motion in a vertical circle. तो ये आपके सामने जो आपको ये डायग्राम दिखाई दे रहा है, आप इसको एक वर्टिकल सर्कल मान करके चलिए और आप ये मान लीजिए कि यहां पर जो ये आपको बड़ा सा डॉट दिखाई दे रहा है, ये बड़ा सा डॉट बेसिकली एम मास का कोई ऑब्जेक्ट है और हमने इसको क्या करना है, वर्टिकल सर्कल के अंदर गोल गोल मोशन करवानी है। तो जो डायग्राम के अंदर डिफरेंट डिफरेंट चीजें हैं, अब हम उनको वन बाय वन थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये है क्या। तो आप ऐसा इमेजिन कीजिए कि आपने एक यहाँ से लेकर के और यहाँ तक सपोज कीजिए आर लेंथ की एक रस्सी ली है या आप कह लीजिए कि धागा लिया है और उस धागे के साथ आपने इस एम मास के ऑब्जेक्ट को बाँध दिया है, टाई कर दिया है। और आप ऐसा इमेजिन कीजिए कि आपने क्या किया कि एक दीवार है आपके घर पे, उस दीवार के अंदर पहले तो आपने एक कील ठोक दी दीवार के अंदर और फिर उस कील से एक धागा बाँध दिया और उस धागे के नीचे आपने क्या किया, ये एम मास का जो ऑब्जेक्ट है ये लटका दिया, सस्पेंड कर दिया। तो आप समझ रहे होंगे कि कुछ आपको इस तरह से वो सिचुएशन नजर आएगी कि जैसे यहाँ पॉइंट ओ पर कील जो है वो दीवार के अंदर धंसी हुई है और ये जो है धागा है और इसके नीचे ये एम मास का ऑब्जेक्ट लटक रहा है। और आप जानते हैं कि जो एम मास का ऑब्जेक्ट जब लटकता है तो क्योंकि उसको धरती नीचे की तरफ खींचती है, इसीलिए आपको इस थ्रेड के अंदर, इस रस्सी के अंदर एक खिंचाव नजर आता है और उस खिंचाव को ही हम बोलते हैं टेंशन। आपने इसके बारे में जरूर पिछले जो वीडियो लेक्चर्स हैं जो हमने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन पढ़ा था, वहां आपने टेंशन के बारे में जरूर पढ़ा होगा। तो इस धागे के अंदर क्या होगा, एक खिंचाव होगा जिसको हम बोलेंगे टेंशन इन द थ्रेड। और आप ये भी समझ रहे हैं कि ये V1 का मतलब है कि आपने इस एम मास के ऑब्जेक्ट को इस तरफ चुटकी मार करके सपोज कीजिए एक वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी देने की कोशिश की है और जो इनिशियल वेलोसिटी आप इसको दे रहे हैं उस वेलोसिटी को मैं मान रहा हूं V1। आप इमेजिन कीजिए ना कि जैसे कील के साथ जो ये धागा बंधा हुआ है और जो नीचे एम मास का ऑब्जेक्ट है, नेचुरली आपको अपने हाथ से एक चुटकी या एक झटका तो उसको देना पड़ेगा ताकि वो ऑब्जेक्ट थोड़ा सा कहाँ जाए, ऊपर जाए। और आप ये समझ रहे हैं कि अगर आप इस ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा चुटकी कम जोर से मारेंगे, यानी कि जस्ट आपने थोड़ी सी चुटकी मार दी इस ऑब्जेक्ट को, तो आप समझते हैं क्या होगा, ये ऑब्जेक्ट पूरा सर्कुलर मोशन नहीं कर पाएगा, बल्कि क्या होगा, जब आप इसको इस तरफ वेलोसिटी देंगे तो ये थोड़ा सा ऊपर उठेगा और फिर वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आएगा, फिर इसको कवर करके ये यहां चला जाएगा और इस तरह से ओसिलेट करता रहेगा। ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, यानी कि एक तरह से आपको ऐसी फीलिंग आ रही होगी अब कि जैसे एक पेंडुलम की बॉब जो है वो क्या कर रही है, ओसिलेट कर रही है। ऐसी फीलिंग आपको जरूर आ रही होगी।
तो हम ये भी देखेंगे कि अगर हमने यहाँ इस पॉइंट से किसी ऑब्जेक्ट को कुछ वेलोसिटी देनी है तो कम से कम कितनी वेलोसिटी दें हम कि ये ऑब्जेक्ट यूँ चलता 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 ऊपर भी पहुँच सके और फिर वापस ऊपर से नीचे आ सके, यानी कि पूरा सर्कल ये ऑब्जेक्ट डिस्क्राइब कर सके। तो आप ये देखिए, यहाँ ये जो पॉइंट है एल, इस एल पॉइंट का मतलब है लोवेस्ट पॉइंट। और आप ये मान के चल लीजिए कि ये जो मैंने डॉटेड लाइन यहाँ आपको बना करके दिखा रखी है, यहाँ मैंने लिखा है ग्राउंड, यानी कि ग्राउंड के ऊपर ये एक वर्टिकल सर्कल है। और मैं ये मान के चलता हूँ कि मेरा ऑब्जेक्ट जस्ट ग्राउंड से, मतलब आप ये मान के चल लीजिए कि टच ही कर रहा है, मतलब ऑलमोस्ट इस ऑब्जेक्ट की हाइट ग्राउंड से कितनी है, जीरो है। और इसीलिए मैंने इस पॉइंट को क्या बोल दिया, एल बोल दिया। और आप समझ रहे होंगे जब मैं यहाँ इस पॉइंट पे ऑब्जेक्ट को कुछ वेलोसिटी दूँगा चुटकी मार के, तो ये ऑब्जेक्ट चलता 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 ऊपर तक जाएगा और इसको मैं बोल रहा हूँ एच। एच का मतलब है highest point reached by the object. और आप समझ रहे हैं कि ये जो हाईएस्ट पॉइंट है ये आपके सर्कल के डायामीटर जितनी ऊंचाई पर होगा। यानी कि अगर मैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक सर्कल की रेडियस are मान लूँ, तो क्योंकि ऊपर भी आर होगी तो आप ये बोल सकते हैं कि ग्राउंड के मुकाबले हाईएस्ट पॉइंट कितनी ऊंचाई पर होगा, डायामीटर यानी कि ट्वाइस are की ऊंचाई पर होगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अब हम धीरे-धीरे उन चीजों की तरफ चलते हैं कि ये सारे डायग्राम के अंदर दिखाया क्या गया है। देखिए, सबसे पहली चीज आप ये इमेजिन कीजिए कि ये वाला एल एक हमारे वर्टिकल सर्कल का लोएस्ट पॉइंट है और ये एच हमारे वर्टिकल सर्कल का हाईएस्ट पॉइंट है। और आपने इस एम मास के ऑब्जेक्ट को लोएस्ट पॉइंट से एक कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी दी है, जिसको मैंने बोल रखा है क्या, v1, जिसको लेकर के ये ऑब्जेक्ट सपोज कीजिए सर्कुलर मोशन करते हुए ऊपर चढ़ा, ऊपर चढ़ा, ऊपर चढ़ा, ऊपर चढ़ा और यूँ ये एक वर्टिकल सर्कल के अंदर क्या करने लग गया, मूव करने लग गया। देखिए, सबसे पहली चीज हम यहाँ जो, अ, देखेंगे वो ये कि जब आपने पॉइंट एल से ऑब्जेक्ट को v1 velocity दी है तो जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर चढ़ता रहेगा, आप समझ रहे हैं कि वो ग्राउंड से ऊपर की तरफ जा रहा है, ग्रेविटी के अगेंस्ट जा रहा है, तो नेचुरली उसकी जो वेलोसिटी है वो क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। यानी कि अगर आप यहाँ इस पॉइंट पर वेलोसिटी v1 कह रहे हैं और सपोज कीजिए यहाँ पर आप वेलोसिटी v2 कह रहे हैं, तो क्योंकि आप ये देखिए कि जो आपका पॉइंट है ये जिस पर आप वेलोसिटी v2 बोल रहे हैं वो ग्राउंड से थोड़ा सा ऊंचाई पर है। और मान लीजिए मैं अगर आपसे कहूं कि ये मेरा ग्राउंड का लेवल है और अगर यहाँ पर ऑब्जेक्ट आ चुका है तो वो थोड़ा सा इस लेवल पे आ चुका है, तो ये जो हाइट है ये हाइट मैंने h मान रखी है, यानी कि ऑब्जेक्ट L पॉइंट से लेकर के और P पॉइंट तक जब पहुँचा तो नेचुरली वो ऊपर तो उठ रहा है, तो कितनी ऊंचाई पर उठा है वो ऊपर, h ऊंचाई पर उठा है, और क्योंकि वो ग्रेविटी के अगेंस्ट उठा है h ऊंचाई पर, तो नेचुरली उसकी वेलोसिटी कम हो जाएगी, अगेंस्ट ग्रेविटी वो मूव कर रहा है। तो यहाँ अगर हम वेलोसिटी उसकी v2 माने तो इतना तो आप समझ गए होंगे कि v2 की वैल्यू v1 से कैसी होगी, कम होगी, क्योंकि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर जाएगा उसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी और कम होती जाएगी और कम होती जाएगी और कम होती जाएगी और यहाँ पर वेलोसिटी बिल्कुल कम हो जाएगी। लेकिन क्योंकि उसके बाद वो अब नीचे आना शुरू होगा तो अब उसकी वेलोसिटी बढ़ेगी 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 और यहाँ पर आते आते बढ़ती रहेगी। तो कुल मिला के आप समझ गए होंगे कि हाफ सर्कल में उसकी वेलोसिटी क्या होगी, कम होगी, और अगले हाफ सर्कल में उसकी वेलोसिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो कुल मिलाकर के आप ये कह सकते हैं कि पूरे के पूरे सर्कुलर मोशन के ड्यूरिंग अलग अलग पॉइंट पर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी क्या होगी, अलग अलग होगी, मैग्नीट्यूड भी अलग होगा और डायरेक्शन तो आप जानते ही हैं सर्कुलर मोशन में हर एक पॉइंट पर अलग होती ही होती है। तो आप ये देखिए कि जब आपने इस एम मास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट एल से मान लीजिए इस तरफ राइट हैंड की तरफ चुटकी मार करके एक v1 वेलोसिटी इसको दे दी, तो क्योंकि ऑब्जेक्ट पॉइंट P तक ऊपर चढ़ता है तो मान लीजिए h हाइट पर ऊपर चढ़ने के बाद यहाँ इसकी वेलोसिटी कितनी हो चुकी है, v1 और सॉरी v2, v1 तो यहाँ है और यहाँ इसकी पॉइंट P पर वेलोसिटी कितनी हो चुकी है, v2। और हम ये भी जानते हैं कि जो हमारी वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है वो टेंजेंशियल होती है। तो यहाँ पर जो आप देखिए v1 की डायरेक्शन है वो इस पॉइंट पर डाले गए टेंजेंट के अलोंग है, और यहाँ पर अगर मैं बोल रहा हूँ कि वेलोसिटी v2 है तो हमने यहाँ के अलोंग एक टेंजेंट डाल दिया और ये आपकी वेलोसिटी का क्या रहेगा, डायरेक्शन रहेगा। अब देखिए आप ये तो समझ गए कि v1 ज्यादा होगी और ऊपर जाते जाते v2 थोड़ी सी क्या हो चुकी होगी, कम हो चुकी होगी। तो अब हम energy कंजर्वेशन लगा करके कुछ मैथमेटिक्स करने जा रहे हैं, आप जरा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ लिखा है Total energy of the mass at point L, यानी कि ये जो एम मास है पॉइंट एल जो कि आपका लोएस्ट पॉइंट है वर्टिकल सर्कल का, तो वहाँ पर उसकी टोटल मैकेनिकल energy कितनी होगी। आप जानते हैं total mechanical energy kinetic energy और पोटेंशियल energy का सम होती है। अब देखो, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर तो बिल्कुल आप ये मान के चल लीजिए कि ग्राउंड के जस्ट ऊपर ही है, टच ही कर रहा है ग्राउंड को, तो हाइट तो कोई है नहीं इसकी। तो अगर हाइट इसकी जीरो है तो आप एमजीएच का जो फॉर्मूला लगाएँगे तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पोटेंशियल energy तो कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। इसीलिए यहाँ पर पोटेंशियल energy को हमने रख दिया जीरो, मगर काइनेटिक energy तो आप जानते हैं किसके बराबर होती है, हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर। तो यहाँ पर हाफ एम हो गया, और यहाँ पर क्योंकि आपने उसको वेलोसिटी या स्पीड आप कहना चाहें तो वो भी कह सकते हैं, we one दी थी, तो यहाँ पर हाफ एम वी वन का स्क्वायर उसकी क्या हो गई, काइनेटिक energy. तो इसी पॉइंट पर आपकी काइनेटिक और पोटेंशियल जुड़ गई, तो ये आपके ऑब्जेक्ट की आ गई पॉइंट एल की टोटल मैकेनिकल energy. ये बात आपको समझ में आ गई। अच्छा, तो ये तो हमने बात कर ली पॉइंट एल की। अब आइए पॉइंट पी पर चलते हैं। पॉइंट पी के बारे में आप समझ रहे होंगे, जैसे ही ऑब्जेक्ट वर्टिकल सर्कल में मूव करता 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 पी पर पहुँचता है, तो ये देखिएगा वो ग्राउंड के लेवल से कितनी ऊंचाई पर पहुँच चुका है, एच ऊंचाई पर। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर उसके पास पोटेंशियल energy भी होगी, और वो पोटेंशियल energy कितनी होगी, क्योंकि वो ग्राउंड के लेवल से एच हाइट पर पहुँचा है, तो आप ये बोल सकते हैं कि जो पोटेंशियल energy उसकी होगी वो होगी एम जी एच। और यहाँ पर क्योंकि उसकी जो स्पीड है या कह लीजिए वेलोसिटी है वो v2 हो चुकी है, तो यहाँ पर उसकी काइनेटिक energy कितनी होगी, हाफ एम वी टू का स्क्वायर। तो दोनों को जब आप जोड़ देंगे, यानी कि काइनेटिक energy और पोटेंशियल energy को, तो वो आपकी क्या आ जाएगी, उसी एम मास के ऑब्जेक्ट की टोटल energy, लेकिन कहाँ वाली, पॉइंट पी वाली। और आप ये तो जानते ही हैं कि energy कंजर्वेशन क्या बोलता है कि जितनी energy टोटल यहाँ रही होगी उतनी ही energy टोटल यहाँ भी रही होगी। बस हाँ ये है कि आपकी एक energy अगर थोड़ी सी कम हो गई है तो दूसरी energy थोड़ी सी बढ़ गई होगी, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर तो पोटेंशियल energy जीरो थी, लेकिन यहाँ पर पोटेंशियल energy हाइट बढ़ने की वजह से कुछ ना कुछ आ चुकी है। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि ये जो पोटेंशियल energy इंक्रीज हुई है ये इसलिए इंक्रीज हुई है क्योंकि यहाँ पर आप देखिए V2 के कम होने की वजह से ऑब्जेक्ट की काइनेटिक energy घट गई है। भाई आप तो ये समझ ही रहे हैं ना कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर चढ़ेगा तो क्योंकि उसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी, स्पीड कम होती जाएगी, इसीलिए यहाँ पर अगर V2 की वैल्यू कम है तो काइनेटिक energy तो उसकी कम है, लेकिन अगर काइनेटिक energy कम है तो वही जो कमी है वो किसके रूप में अपीयर हो गई है, पोटेंशियल energy के रूप में अपीयर हो गई है। तो अगर देखा जाए तो जितनी टोटल energy यहां थी उतनी ही टोटल energy ऑब्जेक्ट की यहां भी होगी। तो इसलिए मैंने लिखा कि कंजर्वेशन ऑफ energy क्या बोलता है कि एल पॉइंट की जो टोटल energy थी और पी पॉइंट की जो टोटल energy थी वो दोनों आपस में कैसी होंगी, बराबर होंगी। और जब आप इनको बराबर रखेंगे और थोड़ा सा मैथमेटिक्स सोल्व करेंगे, जो कि मुझे उम्मीद आप कर लेंगे, तो आपको v2 square की value v1 square minus two g h मिल जाएगी। यानी कि आप अगर यहां वाली वेलोसिटी के बारे में बात करें तो आप ये देखिएगा कि v1 के स्क्वायर में से कुछ घट के ये वाली वैल्यू आ रही है, यानी कि यहां वाली वेलोसिटी में से कुछ ना कुछ घटेगा तो यहां वाली वेलोसिटी जो है वो आएगी। हालांकि चलो यहां स्क्वायर है, लेकिन कोई बात नहीं, इतना तो आप समझ ही रहे हैं कि आपका जो यहां वेलोसिटी है अगर उसका स्क्वायर v1 square है तो यहां वाली वेलोसिटी का स्क्वायर क्या होना चाहिए था, v2 square. लेकिन आप ये देखिए कि v1 square में से कुछ माइनस हो रहा है, तो नेचुरली यहां वाली जो वेलोसिटी है पॉइंट P वाली, वो वेलोसिटी v1 से कैसी होगी, कम होगी, जो कि हम थोड़ा सा समझ भी रहे थे और यहां मैथमेटिक्स ने भी हमें वो चीज क्या कर दी है, बता दी है। तो आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि v2 is the velocity of the object at point P and square of v2 is given by this equation number 1. अब देखिए, यहां तक कि जब हम बात कर चुके हैं तो आपने सिर्फ इतना देखा कि L पर टोटल energy निकाल ली ऑब्जेक्ट की हमने, P पर हमने टोटल energy ऑब्जेक्ट की निकाल ली, और दोनों को जब कंपेयर किया तो वहां से मेरे पास v1 और v2 के बीच में एक रिलेशन जो है वो आ गया, उसको मैंने नाम दिया है इक्वेशन नंबर 1 का। अब देखिए, हुआ कुछ ये था कि जब आपने L पॉइंट से ऑब्जेक्ट को ये v1 स्पीड दी थी या v1 वेलोसिटी दी थी तो वो चलता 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 ऊपर की तरफ जा रहा था। तो जब वो ऑब्जेक्ट हमारा P पर पहुंचा था तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग ये सारा डायग्राम बना लिया था, यानी कि पॉइंट P पर ही हम देखना चाहेंगे कि हो क्या रहा है। अब देखिए, ये O से लेकर के L तक जिस रस्सी की लेंथ के सहारे हमारा ऑब्जेक्ट लटक रहा था, नेचुरली अगर ऑब्जेक्ट ऊपर जाएगा तो आप समझ रहे हैं कि रस्सी भी तो उसके साथ साथ मूव करके यहां आ जाएगी ना। तो आप ये मान लीजिए कि रस्सी या धागा ओ एल वाली पोजीशन से कहां आ चुका है, ओ पी वाली पोजीशन में आ चुका है। और पहले वाली पोजीशन से सपोज कीजिए अब ये एंगल कितना बना चुका है, थीटा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। भाई जो आपका ऑब्जेक्ट है अगर वो यूं चलता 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 ऐसे मूव करेगा तो नेचुरली वो थीटा एंगल से क्या हो गया है, अपने आप को डिस्प्लेस कर गया है एल से लेकर के पी तक। तो ये एंगल कितना हो गया, हमने मान लिया थीटा। अब देखिए यहां पर जो ऑब्जेक्ट है पॉइंट पी पर, हम इसको थोड़ा सा एक मोमेंटरली रेस्ट पर मान करके ऐसा सोच रहे हैं कि अब इस पे फोर्सेस कौन से कौन से लग रहे हैं, जरा हम इसका जो डायग्राम है फोर्सेस का वो ड्रॉ कर लेते हैं। तो अब आप एक चीज ध्यान से देखिएगा कि अगर ये m मास का ऑब्जेक्ट है तो इसका वेट तो होगा mg, और वो mg वेट कहाँ होगा, वर्टिकली डाउनवर्ड। और आप ये चीज जानते भी हैं कि अगर आपकी ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है तो आप ये देखिएगा कि ये वाली जो लाइन दोनों को काट रही है तो ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल भी कितना होगा, ये भी थीटा ही होगा। तो अब आप वेट के दो कंपोनेंट कर लीजिए, तो इस लाइन के साथ ये जो एंगल थीटा है तो mg का यहां वाला कंपोनेंट तो हो जाएगा mg cos theta, और इसके परपेंडिकुलर इस डायरेक्शन में देखिएगा मैंने लिखा है एक दूसरा कंपोनेंट mg sin theta. ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो अब आप एक चीज देखिएगा ध्यान से कि mg को यानी कि वेट को जब आपने दो कंपोनेंट्स में तोड़ लिया, mg sin theta और mg cos theta, तो मैं बात करना चाहता हूं इस डायरेक्शन की। देखिएगा ध्यान से, ध्यान से देखिएगा आप, आप ये देखिएगा कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है, रस्सी जो है उसके ऊपर टेंशन फोर्स लगा रही है सेंटर की तरफ। ये टी क्या है, ये रस्सी के अंदर या धागे के अंदर लगने वाला टेंशन फोर्स है। तो हमने कहा कि टी की डायरेक्शन है सेंटर की तरफ, जबकि इस टी के अपोजिट साइड आप देखिए कौन है, mg cos theta. तो ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है इस पर इस डायरेक्शन में टी फोर्स और इस डायरेक्शन में mg cos theta force लग रहा है। अगर आपसे कोई ये पूछे कि नेट फोर्स इस ऑब्जेक्ट पर कितना लग रहा है, तो वो नेट फोर्स या तो होगा T minus M G cos theta या होगा M G cos theta minus T. अब आप ये ध्यान से देखिएगा कि अगर मैं ये कह दूं कि T और mg cos theta बराबर हैं, यानी कि इसका मतलब है कि इस ऑब्जेक्ट पर इस डायरेक्शन में और इसी ऑब्जेक्ट पर इस डायरेक्शन में लगने वाले दोनों फोर्स क्या हो गए हैं, बराबर हो गए हैं। तो अगर बराबर हो गए हैं तो फिर क्या होगा, फिर आप ये कहेंगे कि जी इस डायरेक्शन में कोई नेट फोर्स नहीं लग रहा। लेकिन आप एक चीज ध्यान से देखिएगा, अगर हमारा ऑब्जेक्ट सपोज कीजिए इस वेलोसिटी के टेंजेंट की डायरेक्शन में ही चलता रहे, चलता रहे, चलता रहे, चलता रहे, तो, तो आप समझ रहे हैं कि ये इस डायरेक्शन में ही चला जाएगा, एक सर्कुलर मोशन को डिस्क्राइब नहीं कर पाएगा। और अगर हम ये चाहते हैं कि ये ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन को छोड़ करके थोड़ा सा ऊपर की तरफ मुड़े, क्योंकि आप देख सकते हैं कि पेंसिल के साथ ये जो मैंने सर्कल बनाया है इस सर्कल पर अगर आपके ऑब्जेक्ट को रहना है तो नेचुरली इस पेन से बनाई गई डायरेक्शन से थोड़ा सा इसको कहां चलना पड़ेगा, ऊपर की तरफ चलना पड़ेगा। और आप ये जानते हैं कि अगर आपको इस डायरेक्शन से ऊपर की तरफ डायरेक्शन चेंज करवानी है ऑब्जेक्ट की, तो नेचुरली कोई ना कोई फोर्स तो चाहिए। और आप ये देख सकते हैं कि इस डायरेक्शन से इसको थोड़ा सा इस तरफ लाने का मतलब है कि सेंटर की तरफ लाया जा रहा है, और सेंटर की तरफ जो फोर्स लगता है सर्कल में, आप जानते हैं हम उसको क्या बोलते हैं, सेंट्रीपीटल फोर्स बोलते हैं। तो नेचुरली आप ये कहेंगे कि ऊपर की तरफ लगने वाली जो ये टेंशन है इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा और mg cos theta का मैग्नीट्यूड कैसा होगा, कम होगा। क्योंकि आप खुद देखिएगा कि ऑब्जेक्ट जब इस तरफ चल रहा है इस डायरेक्शन में, तो अगर आप उसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ यूं मोड़ना चाहते हैं ऊपर की तरफ, तो आपके टेंशन फोर्स को ज्यादा होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर ये फोर्स ज्यादा होगा तभी तो नेट फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा, और इसीलिए आपका ऑब्जेक्ट जो है वो इस V2 की डायरेक्शन को छोड़ करके सर्कुलर डायरेक्शन के अलोंग यानी कि सर्कल के अलोंग आ पाएगा, यानी कि इस डायरेक्शन को छोड़ करके थोड़ा सा ऊपर की तरफ ऐसे अपने डायरेक्शन चेंज कर लेगा। भाई न्यूटन ने भी कहा था कि बगैर फोर्स के डायरेक्शन में चेंज पॉसिबल नहीं है, यानी कि अगर एक ऑब्जेक्ट किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में चल रहा है तो वो उसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में चलता रहता है जब तक एक्सटर्नल फोर्स लगा करके उसकी डायरेक्शन को चेंज ना किया जाए। तो नेचुरली आप देखिए अगर mg cos theta बड़ा होता तो इस डायरेक्शन से उसको कहां खींचने की कोशिश करता, यूं नीचे की तरफ खींचने की कोशिश करता। लेकिन क्योंकि हमने ऑब्जेक्ट को सर्कल के अंदर मूव करवाना है, ठीक है, तो नेचुरली सर्कुलर मोशन पर रखने के लिए उसको इस पेंसिल वाली लाइन के अलोंग जो है अपनी डायरेक्शन रखनी पड़ेगी, यानी कि इस डायरेक्शन से थोड़ा सा उसको ऊपर की तरफ आना पड़ेगा। तो नेचुरली टी को ज्यादा होना पड़ेगा। तो इसीलिए अगर टी ज्यादा है और एम जी कोस थीटा उससे कम है तो हम ये कहेंगे कि इस ऑब्जेक्ट पर, इस पॉइंट पर थोड़ा सा ऊपर की तरफ फोर्स लगेगा, और वो कितना लगेगा, T minus M G cos theta. तो यहां पर ये देखिए मैंने लिखा है T minus M G cos theta, और यही हमारा कौन सा फोर्स होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स होगा। क्यों होगा? क्योंकि सेंट्रीपिटल फोर्स ही सेंटर की तरफ लगता है, और यहां पर ये वाला फोर्स क्योंकि सेंटर की तरफ लग रहा है और हमारे ऑब्जेक्ट को एग्जैक्ट सर्कुलर मोशन पे बना के रखे हुए है, तो यही फोर्स हमारा क्या होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स होगा। मुझे उम्मीद है ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि अगर t बड़ा है और mg cos theta छोटा है तो नेचुरली क्योंकि t की डायरेक्शन जिस तरफ है नेट फोर्स भी उसी तरफ होगा, तो t minus M G cos theta की डायरेक्शन होगी कहां, थोड़ी सी ऊपर की तरफ, और वही फोर्स आपके इस ऑब्जेक्ट को इस डायरेक्शन से थोड़ा सा सेंटर की तरफ यानी कि सर्कल के ऊपर ले आएगा। तो इसका मतलब है कि t minus M G cos theta ही सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होगा, और सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला होता है m v square upon r. ये तो आप पहले पढ़ चुके हैं। तो m का मतलब है ऑब्जेक्ट का मास, r का मतलब है किस रेडियस के सर्कल में वो घूम रहा है, और v का मतलब है कि वहाँ उसकी वेलोसिटी या स्पीड कितनी है। तो अब आप एक चीज यहाँ ध्यान से देखिएगा कि हम इस पॉइंट के ऊपर बात कर रहे हैं, यानी कि यहाँ हमने देखा है कि सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो कितना होगा और किस डायरेक्शन में होगा। तो नेचुरली इस पॉइंट पर जो स्पीड होगी उसी स्पीड की हम बात करेंगे। तो क्योंकि इस पॉइंट पर स्पीड v2 है तो इसलिए mv2 का स्क्वायर बाय आर ये होगा आपका सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला। कई बच्चे सोचेंगे कि यहाँ पर v1 क्यों नहीं आया, क्योंकि यहाँ अगर आप फॉर्मूला लगा रहे हैं सेंट्रीपिटल फोर्स का तो यही वाली जो स्पीड है वो कंसीडर की जाएगी, जबकि v1 जो स्पीड थी वो यहाँ थी, यहाँ वाली स्पीड v2 है, इसीलिए मास इंटू वेलोसिटी के स्क्वायर की जगह v2 का स्क्वायर आएगा डिवाइड बाय आर। तो mv square by are जो है वो आपका सेंट्रीपिटल फोर्स होता है और वो सेंट्रीपिटल फोर्स आपका T minus M G cos theta होगा। इसलिए अब इस इक्वेशन को आप ध्यान से देखिएगा। तो हमने क्या किया, नेक्स्ट बार इस mg cos theta को जो कि माइनस का है वो इस तरफ ले गए, तो वो आपका क्या हो गया, प्लस का हो गया, ठीक है। और अब हमने क्या किया, ध्यान से देखिएगा आप, ये जब आपका m by R into V two square है तो we to square की वैल्यू इक्वेशन वन से ऊपर उठा करके और यहाँ रख दी हमने। तो आप देखिएगा m बाई आर की जगह m बाई आर है और we to के स्क्वायर की जगह ये v one square minus two G H है, और ये आपका जो इस तरफ आकर के ये m g cos theta plus का हो गया था वो तो आपको प्लस का नजर आ ही रहा है। तो टेंशन का जो फॉर्मूला हमारे पास आ गया वो आ गया कुल मिलाकर के ये। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। और अब आप एक चीज ध्यान से देखिएगा, इस कोस थीटा की वैल्यू हम निकालने जा रहे हैं। देखो जब आपने कहा था कि ऑब्जेक्ट पॉइंट एल पर है और वो ऊपर चढ़ता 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 पी पर आ चुका है, तो मैंने क्या किया, ये है आपका ग्राउंड लेवल और ये आपको जो डॉटेड लाइन नजर आ रही है ये वो लेवल है जिस लेवल पर आपका ऑब्जेक्ट फिलहाल है। तो मैंने इन दोनों लेवल्स के बीच में जो हाइट थी वो कितनी मानी थी, एच। तो आप खुद देखिएगा कि ओ से लेकर के एल तक अगर रेडियस आर है और इस पॉइंट को अगर मैं एन बोल दूँ, एन से लेकर के एल तक अगर हाइट एच है तो एन से ओ तक कितनी बच जाएगी, आर माइनस एच बच जाएगी। तो ये एंगल थीटा है, ये एंगल 90 डिग्री का है, तो आप समझ गए होंगे कि ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये हाइपोटेनस है। तो इस ट्रायंगल से आपने क्या किया, ओ एन पी ट्रायंगल से कोस थीटा की वैल्यू निकाल ली। तो यहाँ से जब आप कोस थीटा की वैल्यू निकाल लेंगे ट्रिग्नोमेट्री का यूज करके, तो वो वैल्यू आप यहाँ पर पुट कर दीजिए। तो आप ये देखिएगा कि ये इक्वेशन यूँ की यूँ है, सिर्फ कोस थीटा की जगह ये वाली वैल्यू यहाँ निकाल के रख दी गई है और हमने इसको बोल दिया है इक्वेशन नंबर टू। ये आपको बात समझ में आ गई होगी। अब देखो हम दो पॉइंट्स पर जो टेंशन है वो निकालना चाहते हैं। टेंशन का मतलब ही क्या होता है? जिस रस्सी के सहारे आपका ऑब्जेक्ट बंधा हुआ है उस रस्सी में आने वाला खिंचाव। और अगर आप थोड़ा सा इमेजिन करें, जब आपका ऑब्जेक्ट लोवेस्ट पॉइंट पर होगा वर्टिकल मोशन के, तब रस्सी के अंदर खिंचाव क्या होगा, थोड़ा सा ज्यादा होगा। और जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ मूव करता रहेगा वो रस्सी थोड़ी सी ढीली होती रहेगी, थोड़ी सी स्लैक होती रहेगी, उसके अंदर का खिंचाव घटता रहेगा, टेंशन घटता रहेगा और एच पर आकर के टेंशन क्या हो जाएगा, बिल्कुल कम हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ रही है कि यहां पर जो आपका रस्सी है उसके अंदर खिंचाव जो होगा वो सबसे ज्यादा होगा और जैसे जैसे ऑब्जेक्ट एच की तरफ मूव करेगा वो खिंचाव क्या होता चलेगा, कम होता चलेगा। तो यहां पॉइंट एल पर और यहां पॉइंट एच पर कितनी कितनी टेंशन, कितना कितना खिंचाव उस रस्सी के अंदर होगा, उसको हम इस इक्वेशन नंबर दो की हेल्प से क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। अब कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा। देखो, जो आपने ये जो इक्वेशन नंबर दो अभी डिराइव की है, तो आगे मैंने देखिए टी की बजाय लिख दिया है टी एल। टी एल का मतलब होगा tension in the string at the lowest point L. ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। तो एल जहां आप यहां मान के चल रहे हैं, तो आप ये देखिए एल के केस में ऑब्जेक्ट बिल्कुल इसी लेवल पे है, ग्राउंड लेवल पे। तो आप ये कह सकते हैं कि हाइट जीरो है ऑब्जेक्ट की। भाई नेचुरली हाइट तो ऑब्जेक्ट की तब होगी ना जब वो एल से चलता चलता पी पर पहुंचेगा या और कहीं जाएगा। लेकिन जब ऑब्जेक्ट हमारा खुद एल पर है तो नेचुरली वो ग्राउंड के लेवल के ऊपर ही है। तो इसलिए आप ऐसा कीजिए, इस इक्वेशन नंबर दो में एच को जीरो पुट कर दीजिए और एच को जब आप जीरो पुट करेंगे तो यहां पर भी जीरो पुट करेंगे, यहां पर भी जीरो पुट करेंगे, तो आपके पास जो इक्वेशन आएगी वो इक्वेशन हमारे पास ये आ गई। और इसी को मैं बोल रहा हूं टी एल। टी एल का मतलब tension in the string at this, at this lowest point of the vertical circle. ठीक है, तो लोवेस्ट पॉइंट पर टेंशन आपके पास इतनी आ गई और आपको समझ में आ गई होगी कि ये हमने कैसे किया, ऊपर वाली इक्वेशन में एच को जीरो पुट कर दिया। अब आप एक चीज और देखिएगा, जब ये ऑब्जेक्ट ऊपर चढ़ता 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 बिल्कुल एच पे आ गया होगा तो आप ये देखिए कि इस ग्राउंड लेवल से वो कितनी ऊंचाई पर चला गया है। यहां से यहां रेडियस और यहां से यहां फिर रेडियस। तो आप समझ गए होंगे कि अब आप अगर हाईएस्ट पॉइंट पर टेंशन जो है वो निकालना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, हाईएस्ट पॉइंट के लिए आपको एच को टू आर के बराबर पुट करना पड़ेगा, क्योंकि ये ग्राउंड लेवल है और वो चढ़ता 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 जब यहां आ चुका है तो बेसिकली डायामीटर कह लीजिए या ट्वाइस ऑफ रेडियस बोल लीजिए, उतनी ऊंचाई पर वो आ चुका है। तो मैंने ऐसा किया है, देखिएगा ध्यान से, यहां पर मैथमेटिक्स आप खुद सॉल्व कर सकते हैं, सिर्फ आपकी जानकारी के लिए यहां लिख दिया।
कि to calculate the tension at the highest point that is H, we should put और we must put H is equal to two R in equation number two. तो यहाँ पर जब आप पुट करेंगे तो टी एच की वैल्यू आपके पास कुछ इतनी आ जाएगी। और आप एक चीज ध्यान से देखिए, यहाँ टी एल में तो क्या है, we one square के अंदर कुछ जुड़ रहा है, लेकिन यहाँ we one square में से कुछ घट रहा है, तो नेचुरली आपकी यहाँ वाली टेंशन ज्यादा है और वो टेंशन कम होती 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 ऊपर क्या हो चुकी है, वो टेंशन कम से कम हो चुकी है। और अगर आप ये देखना चाहें कि दोनों टेंशन्स में डिफरेंस कितना है, तो आप ऐसा कीजिएगा, जो आपके पास ये टी एल की इक्वेशन है और जो ये आपके पास टी एच की इक्वेशन है, आप टी एल में से टी एच को घटा दीजिएगा, आपके पास सिक्स एम जी आंसर आ जाएगा। यानी कि आपकी यहां वाली टेंशन कितनी होगी, सिक्स एम जी टाइम्स ज्यादा होगी यहां वाली टेंशन के मुकाबले। देखिए घटाते वक्त हम क्या करते हैं, बड़ी चीज में से ही तो छोटा घटाते हैं। तो आपकी यहां पर देखो ये चीज बड़ी है और ये चीज छोटी है, इसीलिए टी एल में से टी एच हमने घटा दिया और हमारे पास आंसर ये आ गया। अब मैं आपको थोड़ा सा समझाने के लिए अगर बता दूं, मान लो कि ये जो ऑब्जेक्ट है, अगर मान लो मैं कहता हूं कि ये एक किलो का है तो इसका मास कितना हो जाएगा, वन। जी को आप टेन ले लो तो टेन इंटू वन टेन और टेन इंटू सिक्स कितना हो गया, सिक्सटी। यानी कि अगर ये सिर्फ एक किलो का ऑब्जेक्ट होता तो यहां वाली टेंशन और यहां वाली टेंशन के अंदर कितना फर्क होता, सिक्सटी न्यूटन का फर्क होता। यानी कि अगर आप ये कहेंगे ना कि जी यहां पर टेंशन वन न्यूटन है, सपोज कीजिए यहां पर टेंशन कितनी है, वन न्यूटन है, तो यहां पर टेंशन कितनी होगी, सिक्सटी वन न्यूटन होगी, ताकि सिक्सटी वन माइनस वन आपका क्या आ सके, सिक्सटी आ, आ सके। लेकिन ये चीज ध्यान रखिएगा कि यहां मैं सिर्फ मास को वन लेकर के आपको एग्जांपल समझा रहा हूं। तो कुल मिलाकर के आप ये समझ सकते हैं कि tension at lowest point is higher and tension at highest point is lowest, and the difference between the two tensions is equal to six times of the weight of the object, क्योंकि आप जानते हैं कि mg क्या है, m मास के ऑब्जेक्ट का वेट है। तो यहां वाली टेंशन ज्यादा होगी, यहां वाली टेंशन कम होगी और दोनों का जो डिफरेंस होगा वो six time of the weight of the object के बराबर होगा। तो चलिए अब हम ये देखते हैं कि लोएस्ट पॉइंट से आपके ऑब्जेक्ट को कम से कम कितनी वेलोसिटी दी जाए कि वो ऑब्जेक्ट पूरा जो सर्कुलर लूप है उसको डिस्क्राइब कर सके और आपका जो ऑब्जेक्ट है वो पूरे लूप के डिस्क्राइब करने से पहले नीचे ना गिरे। देखिए, आप थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए यहाँ से आपने ऑब्जेक्ट को वेलोसिटी दी है बहुत तेज, तो उससे क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट बहुत तेज ऊपर जाएगा और पूरा सर्कल डिस्क्राइब करके नीचे आ जाएगा। लेकिन आप समझ सकते हैं कि अगर आप यहाँ ऑब्जेक्ट को बेहद कम वेलोसिटी देते हैं तो वो थोड़ा सा ऊपर जाएगा और फिर ऐसे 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 क्या करना शुरू कर देगा, ऑसिलेट करना शुरू कर देगा, पूरा सर्कल वो डिस्क्राइब नहीं कर पाएगा। तो हमारा इंटरेस्ट इसी चीज में है कि यहाँ से उसको कम से कम कितनी वेलोसिटी दें कि वो बिल्कुल आपके हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँच सके और उस हाईएस्ट पॉइंट को ओवरशूट करके नीचे की तरफ वो आ सके। भाई ऐसा ना हो कि वो ऑब्जेक्ट को आप वेलोसिटी दे दें और वो ऑब्जेक्ट यहाँ पर चढ़ता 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 यहाँ पर चढ़ जाए और फिर उसके बाद वो कुछ इस तरीके से गिर जाए टेंशन कम होने की वजह से या रस्सी ढीली हो जाने की वजह से। तो हमने यहाँ से ऑब्जेक्ट को वेलोसिटी इस तरह से सोच समझ के देनी है कि आपकी रस्सी के अंदर जो टेंशन है वो बेसिकली सोचा जाए तो ग्रेटर देन जीरो रहनी चाहिए, यानी कि टेंशन जो है वो कम ना हो पाए। क्योंकि आप खुद सोचिए कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जा रहा है रस्सी के अंदर टेंशन कम होती जाएगी, और अगर मैं ये कह दूँ कि वो टेंशन बेहद कम हो चुकी है तो नेचुरली रस्सी हो जाएगी ढीली और इसीलिए आपका ऑब्जेक्ट पूरा सर्कल डिस्क्राइब करने से पहले ही नीचे की तरफ गिर जाएगा, यानी कि उसका जो पाथ है वो पूरी तरह सर्कुलर ना होकर के किसी और शेप में ही हो जाएगा। हम उसके ऊपर नहीं जा रहे हैं, हम बिल्कुल सीधी सी बात करेंगे ताकि आपको बातें समझ में आए। तो देखिए, अब यहाँ पर मैं ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर टेंशन है सबसे ज्यादा और फिर चढ़ते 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 यहाँ पर टेंशन हो चुकी है सबसे कम। तो आप ये देखिए कि यहाँ वाली जो टेंशन है उसको मैं कहूँगा कि टेंशन एट हाईएस्ट पॉइंट, यानी कि T H, this either should be greater than zero और शुड बी इक्वल टू जीरो। यानी कि यहाँ पर जो टेंशन एट एच पॉइंट है, यानी कि एच पॉइंट पर जो आपकी थ्रेड के अंदर टेंशन है वो या तो होनी चाहिए जीरो से बड़ी या होनी चाहिए जीरो के बराबर। देखा जाए तो थोड़ा सा बड़ा ही हो तो अच्छा है। क्यों? क्योंकि अगर आपकी टेंशन, अ, जो है या खिंचाव जो है धागे के अंदर वो होगा जीरो से बड़ा, तो नेचुरली होगा ये कि आपका ऑब्जेक्ट जो है वो इस पॉइंट से इस डायरेक्शन में टेंजेंशियली ना जाकर के थोड़ा सा नीचे की तरफ आएगा, क्योंकि टेंशन उसको कहाँ खींचेगी, नीचे की तरफ खींच लेगी। ये बात आपको समझ में आ रही है। लेकिन हम ऐसा भी सोच सकते हैं कि जब वो ऑब्जेक्ट चढ़ते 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 एच पॉइंट तक आ चुका है तो आपका ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर यहाँ पर टेंशन जीरो हो भी जाए तो वो ऑब्जेक्ट जो है अब क्योंकि नीचे की तरफ आना शुरू होगा, मतलब आपको एक बार ओवरशूट उसको करवा देना है, तो क्योंकि वो नीचे की तरफ आना शुरू होगा तो वो आराम से नीचे की तरफ आ सकता है। तो यहाँ एच पॉइंट पर जो टेंशन है वो greater than equal to zero के बराबर हम पुट कर देंगे। तो आप ये देखिएगा कि जब मैं इसको थोड़ा सा अगले पेज पर आपको दिखाता हूं, यहां ये देखिए, तो मैंने यहां पर लिखा है minimum speed of the object at the lowest point for looping the loop. Looping the loop का मतलब है लूप के अंदर पूरी तरह घूम जाना। तो इसके लिए मैंने क्या कहा कि tension at the highest point must be positive. Positive का मतलब है या तो ग्रेटर देन जीरो हो या इक्वल टू जीरो हो। तो जब आप टी एच की वैल्यू रखेंगे और उसको greater than equal to zero put करेंगे तो आप ये देखिएगा यहां से आपका जो we one square है वो आ जाएगा ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव जी आर, या फिर वी वन की वैल्यू जो आ जाएगी वो आएगी greater than equal to root five G R. यानी कि वी वन का मतलब है कि लोएस्ट पॉइंट पर आपको क्या वेलोसिटी देनी चाहिए थी, तो वो वेलोसिटी या तो आपको रूट फाइव जी आर के बराबर देनी पड़ेगी या फिर उससे ज्यादा देनी पड़ेगी। लेकिन हर आदमी चाहता है कि मैं चुटकी में जोर कम से कम लगाऊं, तो नेचुरली आपको अगर v1 की value root of five G R से बड़ी अगर नहीं भी रखनी है तो कम से कम उसके बराबर तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस वैल्यू को रखना ही पड़ेगा, ताकि आपका ऑब्जेक्ट पूरा सर्कल बगैर किसी दिक्कत के डिस्क्राइब कर सके और पूरे लूप की वो क्या कर सके, लूपिंग। तो आप ही देखिए, मैं तो बल्कि ये कहता हूं कि रूट फाइव जी आर से वेलोसिटी जरा सी स्लाइटली फालतू ही रख दो तो अच्छा होगा, लेकिन अगर बात करें मिनिमम से मिनिमम वेलोसिटी की तो आप ये कहेंगे कि जी at least under root five G R तो वेलोसिटी होनी ही होनी चाहिए। सो इसीलिए जो आपने वेलोसिटी एल पॉइंट से लोवेस्ट पॉइंट से दी है, जिसको हमने बोला था वी वन, उसकी मिनिमम वैल्यू कितनी होगी, रूट फाइव जी आर। और आपका जो ऑब्जेक्ट है जब वो हाईएस्ट पॉइंट एच पर पहुंचेगा तो वहां उसकी स्पीड कितनी होगी ताकि वो पूरा लूप कंप्लीट कर सके। तो आप ये देखिएगा वहां की जो उसकी स्पीड है वो हम इक्वेशन नंबर वन को यूज करके निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं कि पीछे जो इक्वेशन नंबर वन थी जिसमें we to square और वी वन स्क्वायर के बीच में रिलेशन था, उसका यूज करेंगे हम। देखिए यहां मैंने v1 की वैल्यू को root five G R put कर दिया है, तो नेचुरली रूट स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, और h की वैल्यू, क्योंकि हम बात कर रहे हैं हाईएस्ट पॉइंट की, तो h आपका किसके बराबर हो चुका होगा, टू आर के बराबर हो चुका होगा। तो यहां पर h की जगह आप टू आर पुट कर दीजिए तो v2 की वैल्यू आपके पास आ जाएगी रूट जी आर। यानी कि आपका ऑब्जेक्ट जब नीचे वाले पॉइंट से चलेगा तो मिनिमम उसके पास इतनी वेलोसिटी होनी चाहिए, और वो वेलोसिटी ऊपर चलते चलते घटेगी घटेगी घटेगी, लेकिन हाईएस्ट पॉइंट पर वो वेलोसिटी कम से कम इतनी होनी चाहिए ताकि आपका ऑब्जेक्ट उस एच को ओवरशूट करके पूरे सर्कल को क्या कर सके, डिस्क्राइब कर सके, पूरे लूप की लूपिंग जो है वो कर सके। So this is the minimum velocity which should be provided to the object at the lowest point of the vertical circle, and this is the Minimum velocity of the object at the highest point so that it could loop the whole circle. ये बात आपको समझ में आ गई होगी। और देखिए, इस चीज के लिए आप थोड़ा सा ध्यान इस तरह रखिएगा कि नीचे वाले पॉइंट पर टेंशन होती है हाईएस्ट, और जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर वाले पॉइंट पर जाता है तो वो टेंशन कम होती चलती है। बस इतना ख्याल कीजिएगा कि ऊपर वाले पॉइंट पर जो टेंशन है वो greater than equal to zero हो, उससे कम ना हो, यानी कि नेगेटिव ना हो टेंशन, टेंशन हमेशा पॉजिटिव रहे। ठीक है, तो या तो वो जीरो के बराबर हो कम से कम की अगर हम बात करें, या फिर उससे कैसी रहे, ग्रेटर रहे। तो उस कंडीशन का यूज करके हमने लोएस्ट पॉइंट पर कितनी वेलोसिटी उसको दी जाएगी वो भी निकाल ली, और हाईएस्ट पॉइंट पर कम से कम उसके पास कितनी वेलोसिटी होनी चाहिए वो भी निकाल ली, ताकि हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो पूरे लूप को क्या कर सके, डिस्क्राइब कर सके। और आप समझ सकते हैं कि अगर आपके ऑब्जेक्ट की लोएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी इससे भी कम होगी तो आपका ऑब्जेक्ट ओसिलेट करता रहेगा, वो लूप को डिस्क्राइब नहीं कर पाएगा। तो यहाँ आप देखिए, इसी कॉन्सेप्ट के बेस पर एक छोटा सा एग्जाम्पल है। आपने कई बार देखा होगा, सर्कस में आप यदि गए हों तो एक मोटरसाइकिल या साइकिल वाला आदमी क्या करता है, नीचे की तरफ फिसलता चला आता है, और जैसे ही वो यहाँ आता है तो ये मान लीजिए एक सर्कल है जिसकी रेडियस are है, तो जैसे जैसे वो नीचे आएगा उसकी स्पीड बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी, और यहाँ पर आने के बाद उसकी स्पीड क्या हो चुकी होगी, मैक्सिमम। और फिर आपने देखा होगा कि वो यूँ पूरे सर्कल के अंदर क्या करता रहता है, चक्कर लगाता रहता है। तो हमें ये कैलकुलेट करना है कि अगर ग्राउंड के लेवल से वो आदमी एच हाइट ऊपर से अपनी बाइक को स्टार्ट करता है तो यहाँ पर उसकी वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए कि वो ऑब्जेक्ट पूरे सर्कुलर लूप के अंदर क्या कर सके, चक्कर काट सके, पूरा सर्कुलर लूप डिस्क्राइब कर सके। आप ही देखिएगा, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा आपको लूप के अंदर कट दिखाया है, वो इसलिए दिखाया है ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि अगर ये सर्कल मैं यहाँ पूरा बंद कर दूँगा तो ये आदमी सर्कल के अंदर जो है वो एंट्री ले ही नहीं पाएगा। बल्कि आपको थोड़ा सा ऐसा करना चाहिए कि इसकी हाइट के अकॉर्डिंग यहाँ पर जगह छोड़ देनी चाहिए, ताकि जब ये ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ आए तो सर्कल के साथ इसकी टक्कर ना हो। ये आप समझ रहे होंगे। खैर, तो अब आप एक चीज देखिएगा, ये मोटरसाइकिल वाला जो आदमी है जब नीचे चलता आएगा, नीचे चलता आएगा तो नीचे आने की वजह से इसकी वेलोसिटी बढ़ेगी, और मान लीजिए यहाँ पर आते आते वो वेलोसिटी मैक्सिमम हो चुकी है। और अगर मैं आपसे कहूँ कि मान लीजिए मैक्सिमम होने के बावजूद भी अगर वो वेलोसिटी लोअर पॉइंट की वेलोसिटी से भी कम हो तो आप समझ सकते हैं कि क्या होगा कि वो ऑब्जेक्ट यहाँ से थोड़ा सा ऊपर जरूर जाएगा, लेकिन ऊपर जाके वो फिर से गिर जाएगा, क्योंकि उसकी वेलोसिटी उतनी नहीं थी जितनी आपको यहाँ पर देनी चाहिए थी, यानी कि वो ऑब्जेक्ट पूरा सर्कल डिस्क्राइब नहीं कर पाएगा। तो हम क्या करेंगे, हम कुछ ऐसा करेंगे कि जब वो आदमी एच हाइट से नीचे उतरेगा, आप ही देखिए भले ही वो ऑब्जेक्ट इस तरफ उतर रहा हो, लेकिन अगर वो ऑब्जेक्ट यहाँ पर है तो वो जमीन से कितनी हाइट पर है, एच पर, और जब वो उतरते उतरते यहाँ आ चुका है तो बेसिकली वो जमीन पे ही आ चुका है। तो हम यही तो कहेंगे कि जब वो ऑब्जेक्ट यहाँ से लेकर के यहाँ आया है तो बेसिकली वर्टिकल डायरेक्शन में उसने कितनी हाइट ट्रेवल की है, एच डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल की है, नीचे की तरफ वो आया है। तो हम ऐसा करते हैं, पहले ये इक्वेशन लगा करके हम ये निकाल लें कि अगर यहाँ ये ऑब्जेक्ट रेस्ट पे था, क्योंकि ऑफ कोर्स यहाँ पर तो वो रेस्ट पे ही होगा, और जब वो नीचे आएगा नीचे आएगा तो यहाँ पर उसकी वेलोसिटी कुछ ना कुछ हो चुकी होगी। तो इस इक्वेशन का यूज करके हम ये निकाल लेते हैं कि यहाँ उसकी वेलोसिटी कितनी हो चुकी है। तो देखिए v square minus U square is equal to two S. V का मतलब है यहाँ वाली वेलोसिटी, मतलब आप फाइनल वेलोसिटी मान लीजिए, क्योंकि ये हमारे लिए फाइनल पॉइंट है, ये उसका इनिशियल पॉइंट है, तो यहाँ पर उसकी वेलोसिटी नेचुरली जीरो रही होगी, तो मैंने यू स्क्वायर की जगह जीरो का स्क्वायर पुट कर दिया, टू की जगह टू। तो आप ये देखिएगा कि जब हम वर्टिकल डायरेक्शन की बात करते हैं कि वर्टिकली वो कितनी डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल कर रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट की जगह मैंने एच लिख दिया, और आप जानते हैं कि वर्टिकल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होती है जी के बराबर, तो एक्सेलरेशन को मैंने जी के बराबर पुट कर दिया, तो we square आपका टू जी एच के बराबर आ गया, और कुल मिलाकर के वी आ गई रूट टू जी एच के बराबर, यानी कि इस पॉइंट पर उसकी वेलोसिटी कितनी आ चुकी है, टू जी एच का रूट आ चुकी है। और हम जानते हैं कि इस सर्कल के लिए यह आपका लोएस्ट पॉइंट है, और यहां की वेलोसिटी आप जानते हैं कि एटलीस्ट कितनी होनी चाहिए, फाइव जी आर के रूट के बराबर होनी चाहिए, यानी कि ये velocity root five G R के बराबर होनी चाहिए। बल्कि मैं तो अब भी ये कहता हूं कि ये थोड़ी सी, थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए इससे, लेकिन चलिए मिनिमम वेलोसिटी की अगर हम बात कर रहे हैं तो एक्चुअली इसको इसके बराबर तो कम से कम होना पड़ेगा। तो जब आप इस रूट टू जी एच को रूट फाइव जी आर के बराबर पुट करेंगे तो आपके पास एच की ये वैल्यू आ जाएगी, और एच की वैल्यू आएगी five by two times of radius. ये आर क्या है, आपके सर्कुलर पाथ की रेडियस। आपको बात समझ में आ गई होगी। तो अगर मैं ये कहूं कि मान लीजिए रेडियस आपकी दो मीटर है, सपोज कीजिए दो मीटर, तो जब आप यहां दो रखेंगे तो इसका मतलब है एच कितना आ जाएगा आपके पास, पांच मीटर। यानी कि अगर आपको दो मीटर का एक सर्कल पूरा चक्कर काटना है तो आपको जमीन से कितनी ऊंचाई से साइकिल या मोटरसाइकिल को शुरू करना पड़ेगा, आपको पांच मीटर की ऊंचाई से इसको शुरू करना पड़ेगा। तो मुझे उम्मीद है ये चीज आपको समझ में आ गई होगी कि अगर आप पांच मीटर की कम हाइट से शुरू करेंगे तो यहां तक आते आते आपकी वेलोसिटी बढ़ेगी जरूर, लेकिन वो वेलोसिटी इतनी नहीं हो चुकी होगी कि आप पूरा सर्कल जो है वो डिस्क्राइब कर सकें। So This height is the necessity of the object. मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पर साइकिल से नीचे की तरफ आ रहा है तो उसको इस हाइट से नीचे आना जरूरी है। हालांकि मैं तो प्रेफर करता हूं कि इस हाइट से जरा सा ऊपर से आ जाए तो कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं होगी। ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं कि किस तरह से हमने इस लोवेस्ट पॉइंट की वेलोसिटी को आपके ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी के बराबर पुट किया और यहां से ये आंसर निकाल लिया। तो नेचुरली ये जो ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ आएगा तो पूरा सर्कल डिस्क्राइब करेगा और ये मान लीजिए यहां से चल के यहां पहुंचेगा, यहां पहुंचेगा, यहां पहुंचेगा इवन, तब भी ये नीचे की तरफ नहीं गिरेगा क्योंकि इस पॉइंट पर इसके पास उतनी वेलोसिटी थी जितनी इसको रिक्वायरमेंट थी और इसलिए ये ऑब्जेक्ट आपका पूरा सर्कल क्या करेगा, डिस्क्राइब करेगा।